और अब बात राज़दानी दिल्ली की करते हैं और दिल्ली वालों को कुरोना के इस रेपोर्ट को ज़रूर देखना चाहिए देश के राज़दानी में कुरोना के केस में लगातार कमी आ रही है तीन दिनों तक कुरोना के नए मामलों में बड़ी गिरावच के बाद 19 जनवरी को फिर से ग्राफ उपर गया इसलिए अभी भी एक्सपर्ट्स के सला दे रहे हैं कि कुरोना को बिलकुल भी हलके में लेनी की ज़रूरत नहीं है दिल्ली में कम हो रहे हैं कुरोना के केस मामलों में लगातार कमी देखी जा रही है और साथ ही अब संक्रमर्दर भी तेजी से घटने लगी है ये दिल्ली के पिछले तीन दिन के आकड़े हैं जो 18,000 से पहले 12,000 हुए और अब 11,600 है यानि केस में लगातार कमी आ रही है लेकिन इस राहत के बीच दिल्ली के स्वास्त मंत्री ने लोगों को अब भी साबधान रहने की सलाह दी है सतेंद्र जैन के मताबिक संक्रमर्दर में कमी आई है टेस्ट भी कम हो रहे हैं लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं की कोरोना दिल्ली से खात्म हो चुका है दिल्ली के स्वास्त मंत्री सतेंद्र जैन में बिल्कुल सही कहा जल्द बाजी करना सही नहीं होगा क्योंकि 16, 17 और 18 जन्वरी को नए मरीजों की संक्या में जरूर कमी देखने को मिले पर 19 जन्वरी को नए केस में फिर बढ़ोतरी दर्ज की गई आप देख सकते हैं कि 18 जन्वरी को दिल्ली में कोरोना के नए केस 11,000 थे 19 जन्वरी को फिर केस बढ़कर 19,000 हो गए इन दो दिनों के अंतर को देख कर ये पता चलता है कि भले केस में कमी आ रही हो लेकिन लोगों को भी एहतियाद बरतने की जरूरत है नहीं तो कोरोना फिर जानलेवा बन जाएगा तो वाई दिल्ली की बात हम कर रहे हैं यहां पर हलाकि कोरोना के केसस में कमी आई है लेकिन खत्रा अभी भी बरकरार है बावजुद इसके लोग कोरोना नियमों का उलंगन करने के से बास नहीं आ रहे हैं इस रिपोर्ट में देखिए कोरोना का खत्रा भी कम नहीं हुआ है तो दिल्ली में लोगों की लापरवाही भी कम नहीं हुई है दिल्ली के बाजारों में नियमों की धजिया उडाने का काम जारी है तस्वीरे दिल्ली के उकला मंडी की है देखिए कैसे कोरोना के कहर के बावजूद लोग लापरवाह दिख रही है इन्हें ना तो कोरोना का डर है ना ही कोविट नियमों की फिक्र मंडी में ज़्यादा तर लोग बिना मास्क की घूंटे नजर आये कुछ चुनिंदा लोगों के चेहरों पर ही मास्क नजर आया लोगों की लापरवाही इस वक्त ओकला मंडी में देखी जा सकती है आपको कई सारे लोग तस्वीरों में दिखाई देंगे जो लगातार अपील करने के बावजूद भी मास्क नहीं पहने हुए है मंडी में जिस सरीके से भीड है उसको देखते हुए संक्रमन का खत्रा और भी जादा बढ़ जाता है इसे में बेहत जरूरी हो जाता है कि लोग मास्क पहने क्योंकि कई जगाहों पर दोगज की दूरी बनना यहाँ पर संभव नहीं है हमारी संवादाता ने जब मास्क नहीं पहने लोगों से बात की तो सुनिये लोगों का जवाब कुछ ऐसा ही हाल गाजी पूरमंडी में भी देखने को मिला जहां लोग अब भी सतर्क नहीं है लोग बिना मास्क के नजर आए दोगज की दूरी भी कहीं देखने को नहीं मिले कई लोग ऐसे भी दिखे जो मास्क लगाना ही भूल जाते है भी कोविट से संबंदित सभी जरूरी साथानी का हम लोग ध्यान रखें इस वक्त क्या लोग साथानी का ध्यान रख रहे या फिर लापरवाही बरत रहे है यह जानने के लिए इस वक्त EMP News की टीम राजजानी दिली के पूर्वी दिली स्थेत गाजीपूर मंडी पहुच गई और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं गाजीपूर मंडी के अंदर से जादातर लोग हमें यहाँ पर मास्क पहने वो नहीं दिखाई दे रहे हैं से जारतर लोग हैं जो कैमरे की नजर पढ़ने पर मास्क पहने हैं ताजा आकडों के मताबिक दिल्ली में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 13,789 नए मामले सामने आए हैं 16,580 मरीज ठीक हुए वहीं कोरोना से 35 लोगों की मौत हो चुकी है दिल्ली में कोरोना के मामले पिछले दिनों के मुकाबले कुछ कम तो हो रहे हैं एक्सपर्ट दावा भी कर रहे हैं कि दिल्ली में इस महीने के अन तक कोरोना खत्म हो जाएगा लेकिन ऐसी लापरवाही से आंकडों में दोबारा उचाला सकता हैं जबकि संक्रमर्दर अब भी चिंता का सबब बनी हुई है। पंजाब के मुख्य मंत्री चरण जीत सिंग चन्नी चोतरफा घिर गए है। वजह है अवैध रेत खनन को लेकर इनके रिश्णदारों और करीबियों पर एडी की च्छापे मारी। पिछली तीन दिन से जारी च्छापे मारी में चन्नी के भांजे भूपेंद्र सिंग हनी और इनके सहयोगियों के ठेकानों से दस करोड रुपे से ज्यादा नकदी 21 लाख का सोड़ा और 12 लाख रुपे की रोलेक्स की घड़ी बरामत हुई है। इसके साथ कई महत्वपूर दस्तावेज भी जब्थ हुए हैं। मुहाली लुध्याना और पठान कोट में अवैद रेत खनन के जिस मामले में च्छापे मारी हुई वो करीब चार साल पुराना है। तब चन्नी सीएम नहीं थे लेकिन पंजाब में कॉंग्रिस की ही सरकार थी और उस वक्त पंजाब पुलिस ने जो केस दर्ज किया था उसमें सीएम चन्नी के रिष्टेदारों का नाम नहीं था। क्योंकि इन लोग एक छोटी कंपनी को करोलो का ठेका मिला था। अब चूकी मौसम चुनावी है। आरोपों के घेरे में खुद सीएम के भांजे है। इसलिए चन्नी ने भी विक्टिम कार्ट खेलते हुए छापों को पी-एम की सुरक्षा में हुई चूक से जोड़ दिया। दिल्ली बार-बार चड़के आहरी है तो पनजाब ने हमेशा दिल्ली तोड़ ज़ाब देता है। जदों भी चाहे मुगना दे चाहे अंग्रेज जाह दे जड़ भी दिल्ली पंजाब ते चड़की आई है ताँ पंजाब ने हमेशा जवाब दिता है इस वार भी पंजाब उसे तरह जवाब देगा चन्नी भले ही चाहपो को पंजाबी असमिता से जोड रहे हूँ लेकिन विपक्ष इस मौके को हरगेज हाथ से जाने नहीं देना चाहता है खासकर आम आदमी पार्टी जिसे इस मुद्धे पर फायदा ही फायदा नजर आ रहा है केजरिवाल ने चन्नी के भांजे के लुधियाना वाले घर से बरामत कैश की तस्वीरे पोस्ट करते हुए ट्वेटर पर लिखा चन्नी आम आदमी नहीं बैमान आदमी है पंजाब में 20 परवरी को 117 सीटों पर वोटिंग है यानी मतदान में सिर्फ एक महिने का वक्त बचा है ऐसे में अवैद खनन को लेकर कॉंग्रिस पर हमले और तेज होना तैय है अगर ये सीएम चन्नी के घर में रेड होती ही तो सौ करो निकलना था उन्हें मनी ट्रांसफर की है मुझे एक आफसर बता रहे थे जल्दी जल्दी से पैसा निकाल रहे थे लग लग जगा उपे बेज रहे थे चरण जीत सिंग चन्नी साब आम आदमी नहीं बैमान आदमी है कि आपके भतीजे के घर से दस करोड नकद कैश कहां से आया 111 दिन पहले तो नहीं था ये पैसा इस सब के बीच अच्छी बात ये है कि रोपर के हलका बेला में जहां से अवैद खरनन के रिपोर्ट दिखाई थी वहां अब सन्नाटा है हलकि यहां मौजूद रेत के धेर और टायरों के निशान बता रहे हैं कि छापे मादी से ठीक पहले यहां क्या चल रहा था बीच पी ने कई नाम फाइनल कर दिये हैं और जो नाम टैक किये गए हैं उनमें से कुछ नाम ABP News के पास है जिन्हें बीच पी टिकट दे सकती हैं बस अभी एलान बाकी है कुछ उम्मीदवारों के नाम आपको हम बता रहे हैं अश्वनी शर्मा पठान कोट से सुर्जीत ग्यानी फाजलका से तो वही हरजोत कमल मोगा से और दिनेश सुजानपुर से आगे अगर उम्मीदवारों की बात करें तो मनुरंजन कालिया ज्वालंधन इनकी अभी ओप चारे खोष्णा होना बाकी है राना गुरमीत सोड़ी फिरोसपुर से तो वही अरुन नारंग मौजुदा विधायक जिन्हें अबोहर से एक बार फिर टिकेट मिलने की पूरी संभावना है तिक्षन सूत होश्यारपुर से रगुनात राना दस्विया से और साथी प्रीत भटीक खना से टिकेट उनको मिल सकता है ऐसे में महेंद्र भगत जौलंधर पश्चिम से इन्हें उम्मीदवार बीजपी बना सकती है दीदार सिंग भटी फतेगर साहिप से तो वही गुरदेव शर्मा लुद्याना से इन्हें अपना उमीदवार बीजपी बनाए बज़े टेक्टो की मांग को बताया जा रहा है जानकारी के मताबिक जेल बेबंद आखिलेश से अपने 12 समर्थकों के लिए टिकट की मांग की थी लेकिल अखिलेश यादव ने इनकार कर दिया है और नतीजा आजम खान आराज हो गए हैं कहा जा रहा है कि आजम खान अब समर्थकों की लिस्ट अखिलेश के पास बिजवाई थी जिनको टिकट देने से अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया जिससे आजम खान नाराज है अब वो जो जानकारी मिल रही है इमरान मसूद और कादिर राणा के संपर्क में हैं पंकर जी ये खीशतान के खबर जो आ र पाना नामुकिन लग रहा था ये जेल में जाकर उन से कई निस्टाउने बाद भी किसी समाजवादी पाठी के और जैसा हम चर्चा कर रहेंगी बारा विजायकों की बारा समर्चों की लिस्ट भी दी थी लेकिन उस पर बात नहीं बनी देखिए उनके बेटे अब्दुल् अब्दुल्लाबाद और सहारनपूर ऐसी जगों से बी और बदाईयों से भी उनको अपनी समर्चों के लिए टिकट चाहिए थी अगले चादर उसके लिए त्यार नहीं हुए है और कल अब्दुल्लाबाद आजम में कई लोगों से बात चीज़ कि ये खास और से मुस्लि फिलाल अखिलेश ने इंकार कर दिया है बारा समर्थकों को टिकेट देने के लिए लेकिन आजम खान का अगला कदम क्या होता है इस पर नज़र बने रहे गिया अपडेट आप तक पहुंच आएंगे अब बात कर लेते हैं बीजपी की क्योंकि आज बीजपी की तीसवरे चरण के चनाव के लिए उम्मीदवारों की लिस्ट जारी हो सकती है कल देर रात तक बीजपी के बड़े बड़े नेताओं के बीच दिल्ली में बड़ी बैठक हुई और यूपी उत्राखंट से लेकर पंजाब तक की उम्मीदवारों के नाम पर मंथन हुआ है जानकारी क उत्राखंट, पंजाब और गोवा के लिए उम्मीदवारों की अगली लिस्ट जारी करने के लिए बीजेपी ने देर रात तक बड़ी बैठक की यूपी के युद्धाओं को तै करने के लिए अमिदवारों के लिए अमिदवारों के नाम फाइनल कर लिये है और आज उसक कुछ सीटों पर उम्मीदवारों के नाम पर नजर डालिये। एबीपी न्यूज के पास करीब 40 सीटों के उम्मीदवारों के नाम है जिनका एलान आज हो सकता है दिल्ली में बड़ी बैठा के बाद भीती राती सीम योगी आदेत तिनात दोनों डिप्टी सीम और प्रदेश अध्यक्ष स्वतेंत्र देव सिंग लकनव लोड़ गए टिकट पर मंथन के बीच पार्टी के भीतर लकनव की कैंट विधान सभा सीट के लिए मारा मारी मची है रीता बहुगणा जोशी तो इस सीट से अपने बेटे मयंग जोशी को टिकट दिलाना चाहती है और सूत्रों के मताबिक वो इसके बदले पार्टी के सामने अपनी सा जल शक्ति मंत्री महेंदर सिंग के नाम की भी चर्चा है तो इन सब के अलावा मौजूदा विधायक सुरेश्टिवारी भी दाविधारी में हैं सुरेश्टिवारी का कहना है कि पार्टी आला कमान तो उन्हीं पर भरोसा जताएगा प्रत्युदांदी टिकट मांगने के सभी हगदार हैं टिकट मांग रहें लेकिन भारती जनता पार्टी ऐसे किसी के दबाव में नहीं आती भारती जनता पार्टी अपने कारेकरताओं को ध्यान में रखकर निर्णे करती है और हमारा केंदरी नेतत्रो मेरे अनुमान के हिसा तो इन सब के बीच लखनोव कैंट सीट से चुनाव लड़ने वालों में अब अपरना यादो का नाम भी शामिल हो गया है जो अपने परिवार को छोड़ बीजेपी में शामिल हो चुकी है अपड़ना यादों ने इसी सीट से 2017 में चुनाव लड़ा था और तब बीजेपी की रीता भवगणा जोशी से चुनाव हार गई थी अब दावेदारी के इस महामारी में लखनोग कैंड की जनिता किराय जानना भी जरूरी है देखी वो क्या सोचते हैं कौन चुनाव लड़े यूपी में गटबंधन में खीचतान और टिक्टों की मांग की बीच कल दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ाने अमिच्शा की मौजूदगी में सहीवग्यों के साथ एक बैठक की प्रस कॉन्फरेंस में सब एक साथ बैठकर एक जुटता का संदेश दे रहे थे लेकिन इतने मन्थन के बावजूद सीटू के बटबारे का फॉर्मूला नहीं निकल पाया यूपी चुनाव में बीजेपी गटबंधन के सहीवग्यों को साथ कर रखने की पूरी कवायत तर रही है इसी के तहर दिल्ली में पार्टी मुख्याले में बड़ी बैठक हुई जिसमें बीजेपी अधेक्स जेपी नटा अपना दल एसकी नेता अनुप्रिया पटेल और निशाद पार्टी के डॉक्टर संजे निशाद मौजूद थे बैठके बाद बीजेपी की ओर से दोहराया गया गटबंधन एक जुट है लेकिन फूर पढ़ने की जो वज़ा हो सकती है यानी सीटों का बटवारा उसका एलान अब तक नहीं हुआ है और सीट्स के बारे में भी चर्चा हुई उत्तर पदेश में डबल इंजिन की सरकार ने विकास के नई छलांग लगाई है और उत्तर पदेश को एक मोमेंटम दिया है विकास का यूपी में सही योगियों के साथ हुई इस बड़ी बैठक ले सीम योगी दोनों डिप्टी सीम के साथ केंदरी मंत्री आमिक शाह भी मौजूद थे यूपी में बीजेपी अपना दल एस और निशात पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़े की जेपी नड़ा के सैलान के बाद अनुप्रिया पटेल ने भी कहा कि गड़बंधन में कोई विवाद नहीं है लेकिन एबीपी निउस के साथ बाचीत में वो 2017 से जादा सीटों पर चुनाव लड़ने की अपनी मांग पर भी कायम दिखी बैठा के बाद तो डॉक्टर संजे निशाद ने भी फिलहाल बीजेपी को रास आने वाला बयान दे दिया है पिछली कुछ महीनों से कई बार बीजेपी के बड़े नेटाओं के साथ बैठा कर चुके हैं डॉक्टर संजे निशाद वजा वही ज्यादा सीटों की मांग कई बार बीजेपी को खोले आम धंकी भी दे चुके हैं लहाजा गडबनन कितना मजबूत और एक जुट रहेगा इसका असल इम्तिहान तो तभी होगा जब सीटों के बटवारे का फॉर्मूला सामने आएगा तब तक के लिए इंतिजार करना होगा इस बीच बड़ी खबर आपको बता दे यूपी में चिनाफ से पहले समाजवादी पार्टी के भीतर बड़ी कींचतान की खबर है मुनायम परिवार के सबसे करीबी रहे आजम खान और अखिलेश यादव में ही अनबन की खबर आई है बज़ा टिक्टो की मांग को बताया ज़ा रहा है और जानकारी के मताविक जेल में बंद आजम खान ने अखिलेश उसे अपने बारहा समर्थकों के लिए टिकट की मांग की थी लेकिन अखिलेश यादव ने इंकार कर दिया नतीजा आजम खान नाराज हो गए है कहाजवारा है कि आजम खान अब इम्रान मसूद कादिर राना जैसे नेताओं के संपर्क में है सवाल ये कि क्या आजम खान अपना अलग गुट बनाएंगे आजम खान का अगला कदम क्या होता है इस पर निगाहे हैं क्योंकि आजम खान की जो मांग थी उसको इंकार कर दिया अखिलेश यादव ने आजम खान 12 टिकट मांग रहे थी अपने समर्थकों के लिए लेकिन अखिलेश तयार नहीं है एसा सुत्रों के हवाले से खबर है ऐसे में आजम खान अगला कदम क्या उठाते हैं इस पर लगातार अपडेट्स आपको हम देते रहेंगे तो देखें यूपी में अखिलेश यादव ने पहली बार विधान सभा का चुनाव लड़ने का एलान किया है पर वो आखिरकार कहां से चुनाव लड़ेंगे इस पर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है सीट पर सस्पेंस का ये सियासी खेल क्या है एक रपोर्ट के जरीया आपको समझाते है इस हैलान से साफ है कि बीजेपी के विजएरत को रोकने के लिए इस बार अखिलेश यादव खुद चुनाव लड़ने जा रहे हैं लेकिन सवाल है कहां से चर्चा है अखिलेश आजमगड की गोपालपूर सीट से चुनाव लड़ सकते हैं अभी गोपालपूर से नफीस एहमद समाजवादी पार्टी के विधायक है इन्होंने ट्वीट कर अखिलेश ने गोपालपूर से ही चुनाव लड़ने की अपील की है नफीस ने कहा कि ऐसा हुआ तो इलाके का मान सम्मान बढ़ेगा वोटों के समीकरण के हिसाब से गोपालपूर सीट समाजवादी पार्टी के लिए सेफ सीट है 1996 से बीते पांच विधान सभा चुनाओं के नतीजों पर गौर करें तो यहां चार बार समाजवादी पार्टी तो एक बार बी एस पी को जीत मिली है 2019 में लोकसभा के चुनाओं के दुरान सबसे अधिक वोट अखिलेश यादो को गोपाल पुर्विधान सभा क्शेतर से मिला था तरह से यूगी आजितनाज जी ने अपने गरह जनपत गोरकपूर को चुना अगर यहां से लड़ेगे तो जीत जाएंगे तो यहां से उनको ज्यादे टेंशन न लेनी पड़े अखिलेश यादब के आजम गटके ही किसी सीट से चुनाव लड़ने की संभावना ज्यादा है क्योंकि वे वहां के सांसद भी है अखिलेश यादब अपने गड़ इटावा या मैनपुरी से चुनाव लड़ने के पक्ष में नहीं है क्योंकि वे अगर पुर्वांचल छोड़ कर गए तो विरोधी उनके खिलाब महौल बना सकते हैं पुर्वांचल से चुनाव लड़ने से वे बीजेपी से सीधी टकर का संदेश भी दे सकते हैं क्योंकि ये इलाका PM मोदी और CM योगी की चुनावी कर्मभूमी भी है अखिलेश यादो के भले ही आजमगर से चुनाव लड़ने की चर्चा हो लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है अखिलेश ने पत्रकारों के सवालों के जवाब में कहा था कि वो बाबा से पहले चुनाव लड़ सकते हैं अखिलेश यादो के इस बयान पर यकीन करें तो इनके संभल की गुन्नौर सीट से भी चुनाव लड़ने की प्रबल संभाबना है क्योंकि यहां अगले महीने 14 फरवरी को ही मतदान है जबकि सीम योगी जिस गोरखपुर सदर सीट से मैदान में उतर रहे हैं यहां तीन मार्च को वोटिंग होनी है आपको बता दे कि संभल की गुन्नौर सीट से अखिलेश के पिता मुलाइम सिंग यादो भी दो बार विधायक रहे चुके हैं इस सीट का समीकरण अखिलेश यादो के लिए सुरक्षित माना जा सकता है हलकि 2017 में यहां से बीजेपी जीत गई थी समाजवादी पार्टी ने गुन्नौर से राम खिलाडी यादो को अपना उमीदवार बना दिया है लेकिन अखिलेश यादो ने चुनाव लड़ने का मन बनाया तो सारे समीकरण उनके पक्ष में जा सकते हैं अखिलेश जहां से भी चुनाव लड़े लेकिन उनके मैदान में उतरने भर के ऐलान से कारेकरताओं का जोश दुगना हो गया है अब देखिए कि तमाम कारेकरता अभी से इकटे हैं इन लोगों से बात करते हैं सिर्फ मुख्यमंत्री योगिया इतना थी हैं जो सियम का चेहरा हैं और वो चुनाव मैदान में उतरेंगे इसके लावा जितने भी चेहरे हैं वो सब विधानसभा चुनाव मैदान में ने उतरेंगे तो अखिलेश जी के उतरने से साइकलोजिकल फायदा हो समाजवादी पार्टी के दफ्तर के जश्न का ये शोर बीजेपी कैम्प में भी पहुचा इसके बाद बीजेपी ने अखिलेश के एलान पर उसी तरह पलटबार गिया जैसे अखिलेश ने योगी के चुनाविक शेतर का एलान होने पर किया था चुनाओं में हर एक बेक्ट को उतरने का अधिकार है वे अपनी पार्टी की तरफ से अधिकरत प्रत्यासी बने ये हमारी भी कामना है उनको बनना चाहिए लेकिन एक बात तो सामने आ गई है कि समाजवादी पार्टी आज बैक फुट पर आ चुकी है अपनी पहली सूची के बात अब उनकी हिमत नहीं हो पारे कि अगली सूची वो जारी कर सके वो कहते थे कि हमने विकास किया है और अगर आपने विकास किया है तो सीड को चुनने में इतना देरी क्यों लगा रहे हो 2022 के विधान सभा चुनाओं में सुरचित ठिकाना तलासने में अधिसूचना जारी होने के बाद इतना समय लगा दिया बीजेपी अब भी आरोप लगा रही है कि सीएम योगी और केशव प्रसाद मौरे के चुनाओं क्षेतर का एलान होने के बाद अखिलेश पर भी चुनाओं रण में उतरने का दबाव बढ़ गया था जिस तरह से भारती जनता पार्टी ने आधरनी योगी जी को आधरनी केशव मौरे को लडाने की बाद की है उसको लेकर कहीं न कहीं एक प्रश्ण तो वहाँ इनके और सदस उठाई रहे होंगे कि आखिर आप क्यों नहीं लड़ेंगे चुनाओं अखिले स्यादो जी अपने हर काम में भाजपा की नकल करते हैं अखिले स्यादो जी पर इतना दवाव था मुख्यमंत्री योगिया जितना जी के चुनाओं लड़े की घोशना के बाद उनके पार्टी कारिकरताओं में बड़ी रासा थी और ऐसे वे आप कारिकरताओं के दवाव के बाद अखिले स्यादो जी ना नुकुर करते हुए चुनाओं लड़े के लिए तयार ही हो रहे है विपक्ष भले ही अखिले स्यादो पर दवाव में चुनाओं लड़ने का आरोप लगा है लेकिन अखलेश यादव के चुनावी मैदान में उतरने से ही कई नए समिकरण तयार होंगे जो 10 मार्च को यूपी चुनाव के नतीजे को प्रभावित करने वाले भी हो सकते हैं लेकि यूपी में समाजवादी पार्टी की फ्री पॉलिटिक्स कैसे जनता को लुभा रही है जो दाओ समाजवादी पार्टी में चला है जनता उसको कितना पसंद कर रही है आपको लिखाते हैं इस रिपोर्ट में यूपी में अपकी बार बिजली मीटर में आने वाली ये रीडिंग भी चुनावी मुद्दा बनने वाली है किजरिवाल के जवाब में यूपी में अखिलेश यादव ने जो 300 यूनिट तक बिजली फ्री वाला दाउं चला है उसके लिए 19 तारिक से रेजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है कोरोना की वज़े से डोर टू डोर कैम्पेंट तो नहीं हो रहा लहाजा ऑनलाइन रेजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है अखिलेश के एलान का कितना असर है ये जानने के लिए गाजेबाद के एक घर में हमारी टीम पहुची जहां ये परिवार फोन के जर्ये ऑनलाइन रेजिस्ट्रेशन करता दिखा एक आम घर की तरह यहां भी फ्रेज वाशिंग मेशीन टीवी है घर का बिजली बिल 250 यूनिट तक आता है परिवार को लगता है कि 300 यूनिट बिजली फ्री होने से उनकी बड़ी बचत हो जाएगी अगर 300 यूनिट हमें फ्री मिलती है तो उससे तो हमें इत्ती खुश होगी कि हमने बच्चों के एजुकेशन और बहुत से काम अपने घर के कर सकते हैं गाजियाबाद के तरह ही चंदौली की तस्वीर देखिए ये समाजबादी पार्टी के पूर्वसांसर है पार्टी मुख्याले से आये फॉर्म को लेकर गाउं गाउं जा रही है तीन सो यूनिट त्री बिजली वाला फॉर्म भरवाया जा रहा है और लोगों को उसका फाइदा बताया जा रहा है ये राश्टी अध्रग जी ने एक निरे लिया कि सपार्टी सरकार 22 में बनने पर हम तीन सो यूनिट बिजली पृतेग नागरी को फ्री दें चंदौली में रेवा गाओ के घंच्याम को भी अखिले श्यादो के 300 यूनिट तक फ्री बिजली देने का एलान खूबरा सा रहा है फ्री बिजली वाला अखिलेश का एलान लोगों का ध्यान तो अपने बीच खीच रहा है लेकिन सवाल है कि क्या फ्री वाले दाउ से अखिलेश चुनाओ में अपने लिए वोट भी बटोर पाएंगे और 2022 के रण में कितना कमाल कर पाएंगे आगे बढ़ते हैं भविष्य किसी ने नहीं देखा है भविष्य में कुछ भी हो सकता है ये बयान देकर बिहार में मुकेश उसेहनी ने आरजडी से हाथ मिलाने के संकित दिये और नितीश की सरकार के लिए खत्रे की घंटी बज़ा दी है सरकार में रहते हुए मुकेश उसेहनी विरोधी लालू और तेजस्वी की कर रही हैं तारीफ और कर रही हैं बीज़पी पर कराराबार क्या बिहार में नितीश सरकार पर संकट मंड़ा रहा है क्योंकि सत्ताधारी गड़ बंधन में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है चार प्रमुक पार्टियां चार अलग दिशाओं में चलती दिख रही है और चारो एक दूसरे पर हमला करने से गुरेज नहीं कर रहे मान जी शराब बंधी के सहारे जेडियू को घेरते हैं जेडियू के नेता बीजेपी के खिलाफ बोलते हैं बीजेपी भी जेडियू को जवाब दे देती हैं तो अब मुकेश सहनी आखे दिखाने लगे है नितीश की सरकार में मुकेश सहनी को अपनी सियासी आउकाद बहू भी पता है ये पता है कि उनके समर्थन के बैसाखी पर ही नितीश की सरकार ठीकी है और उनके चार विधायकों की एहमियत बीजेपी के 74 के आकड़ों से कम नहीं लिहाजा जब भी वो नाराज होते हैं तो करारावार करते हैं सेहनी के बीजेपी से नाराजगी के वज़ा यूपी चुनाव है जहां सेहनी अपनी चुनावी किसमत आजमा रहे हैं जिसके लिए वो बीजेपी निताओं के निशाने पर है सब जानते हैं कि जीतन राम माजी या मुकेश सेहनी के बिना नितीश की सरकार नहीं चल सकती और सरकार बनने के समय से ही आरजेडी की नजर इन दोनों पार्टियों पर है एक बार फिर सेहनी की नाराजगी भरे बयान के बाल आरजेडी आग को हवा देने पहुँच गई मुकेश सेहनी के घर पर काफी लंबी बाचीत की बाहर निकले तो सत्ता धारी गड़ बंधन की धरकन बढ़ाने वाला बयान दे दिया सरकार की नईया तो डगमगा ही रही है हम का इतले चड़ने आएंगे सरकार नाव डूबेगी तो हम क्या करेंगे देखेंगे मुकेश सेहनी भी आरजडी के प्रति अपना प्रेम जाहिर करने से नहीं चूक रहे सेहनी के बदले तेवर बीजेपी के मंत्री भी बेफेक रहोकर पलटवार कर रहे है बीजेपी कोटे से मंत्री बने नीरच कुमार बबलू ने दूसरे सहयोगी जीतन राम माजी पर भी तंज किया माजी जी क्या मांकर है उनका अपना मन मिजाज रहता है रहते रहते हैं कड़वरा जाते हैं उमर का सर उसर उंपर है पहले से भी बोल रहे हैं एक तरफ मुकेश सहनी का आरजेजी से हाथ मिलाने के संकेत है और दूसरी तरफ बीजेपी का ये अडियल रवया कहीं सच में सुषासन बाबु की सरकार के लिए संकट ना खड़ा कर दे तो नवस्ते भारत के आज के सफर में फिलहाल इतना ही ABP News आपको रखे आगे